नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं या पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी सरस्वती प्रकाशन प्राइवेट लिमिटेड की ये महत्वपूर्ण पुस्तकें जिन्हें आप लोग ले सकते हैं। सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको ये पुस्तकें मिल जाएंगी और अगर आप लोग ऑनलाइन इत्यादि लेना चाहते हैं तो उसका कॉन्टैक्ट नंबर इत्यादि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से इस पुस्तक को बनाया गया है, प्रश्नों का संकलन किया गया है। बारह मॉडल प्रश्न पत्र हैं, इसमें हल प्रश्न पत्र हैं, पाँच हज़ार प्रश्नोत्तरी हैं, अध्यायवार यानी चैप्टर वाइज इसमें जो प्रश्न है वो दिए गए हैं। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा जो भी पाठ्यक्रम तय किया गया है उसी पाठ्यक्रम के हिसाब से टू द पॉइंट इस पुस्तक में स्टडी मटेरियल दिया गया है। टीजीटी हिंदी के साथ में टीजीटी कला इत्यादि की पुस्तकें भी आती हैं जिन्हें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इन्हें, और ये पुस्तकें भी आपको सभी कापी किताबों की दुकानों में मिल जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं अब आज की सूचनाओं को। यूपी ट्रिपल एस सी की सूचना पहले, इसके बारे में मैंने कल ही आप लोगों को जानकारी दी थी और लिखा हुआ कि परिणाम घोषित न करने पर अभ्यर्थियों में रोष। यहाँ पर लिखा लोअर पीसीएस 2019 के अभ्यर्थियों ने सोमवार को पिकअप भवन स्थित अधीनस्थ सेवा चयन आयोग कार्यालय के बाहर धरना प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों का नेतृत्व कर रहे ज्ञानेंद्र शुक्ला ने कहा था कि लंबे समय से अभ्यर्थी अपने परिणाम का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन आयोग ध्यान नहीं दे रहा है। और इसके बाद में जो आयोग के सचिव है अवनीश सक्सेना से वार्ता हुई थी कई मुद्दों को लेकर के, तो उन्होंने कहा था कि इन छात्रों को जो परिणाम है वो जल्द जारी कर दिया गया कर दिया जाएगा। और जानकारी मिली है कि अगस्त में या अगस्त के बाद 10 सितंबर तक इनका जो परिणाम है वो जारी हो सकता है। इसके अलावा भी बहुत सारी भर्तियों के बारे में वार्ता हुई थी जिसके बारे में मैंने कल डिटेल्ड वीडियो बनाया था। जैसे एएनएम का परिणाम है उसमें थोड़ा सा देरी लगेगी, यानी कि जुलाई के लास्ट में इसका परिणाम आ सकता है। लोअर 2019 का जो परिणाम जिसके लिए ये विद्यार्थी गए थे वो अगस्त लास्ट या 10 सितंबर तक परिणाम जारी होगा। इसी तरीके से जूनियर असिस्टेंट का जो परिणाम है वो अगस्त महीने के लास्ट में आ सकता है। यूडीए एलडीए के कल एडमिट कार्ड जारी हो गए हैं। यूपी ट्रिपल एस सी ने नोटिस जारी की थी और समय से परीक्षा हो रही है और लेखपाल भर्ती भी समय से होगी, ऐसा अधिकारियों ने आश्वासन दिया है। तो वहीं पर एक यूपी ट्रिपल एस सी से वन विभाग की भर्ती और नियुक्ति पत्र, असल में बहुत सारे छात्रों के पास ज्वाइनिंग लेटर आ रहे हैं भर्तियों के और ये पूरे के पूरे फर्जी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मेरे पास बहुत सारे छात्रों ने ये भेजा है और एक छात्र हैं अखिलेश यादव, अपॉइंटमेंट लेटर लिखा है भारतीय वन विभाग। नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका भारतीय वन विभाग द्वारा आपको सूचित किया जाता है कि आपका चयन सीधी भर्ती द्वारा कर लिया गया है। आपको प्रशिक्षण पत्र अनिवार्य मैस राशि जमा करने के उपरांत भेज दिया जाएगा। ध्यान रहे आपका चयन कर्मचारी सेवा चयन आएगा। देखिए गलत लिखा है, आयोग होना चाहिए, यहाँ पर ये गलती है। द्वारा सीधी भर्ती कानून वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे ये सब लिखा हुआ है, इसके द्वारा किया गया है। और छः तारीख यहाँ पर डेट पड़ी हुई है, नीचे देखिए छः जुलाई 2022। इसके बाद में नियुक्ति पत्र के लिए ये सब पूरा तीन चार पेज का ये विद्यार्थियों के पास आया, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बहुत सारी बातें लिखी हुई हैं इसमें, किस तरीके से ये भर्ती हुई है, क्या हुई है, कितना वेतन मिलेगा, लेकिन इसमें पैसा पहले भी जमा करवाया जा रहा है। तो इसके लिए मैंने कल यूपी ट्रिपल एस सी में बात किया है वहाँ के अधिकारियों से, तो ऐसा कोई भर्ती यूपी ट्रिपल एस सी से तो नहीं आई है, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी जो होती है वो स्टेट की भर्तियों के लिए होती है, समूह की भर्तियों के लिए होती है। अधीनस्थ कर्मचारी सेवा चयन आयोग, ये कौन सा अधीनस्थ कर्मचारी सेवा चयन आयोग है? और वन विभाग में भी बात की गई है तो वहाँ पर भी इस तरीके की कोई भर्ती नहीं है। और इसमें लिखा हुआ है कि अधीनस्थ कर्मचारी सेवा चयन आयोग द्वारा फॉरेस्ट गार्ड वन रक्षा की कमी के चलते वन परिवर्तन मंत्रालय, ये कौन सा भैया, वन परिवर्तन मंत्रालय द्वारा जारी नोटिस में जिन उम्मीदवारों ने 2021 में आवेदन किया था उनमें से 50 उम्मीदवारों को चुना गया जो पहले आवेदन दे चुके हैं। वन परिवर्तन मंत्रालय उन उम्मीदवारों को सीधी भर्ती का अवसर प्रदान कर रहा है जिससे उम्मीदवारों को परीक्षा का सामना नहीं करना पड़ेगा। उम्मीदवारों को सीधी भर्ती द्वारा मेडिकल और फिजिकल देकर फॉरेस्ट गार्ड, तो ये लूट के लिए ये सब केवल किया जा रहा है, इसलिए आप लोग बच करके रहें जिनके पास भी ये गए। और छात्रों से यहाँ पर पैसा जमा करवाने के लिए कहा जा रहा है, ये देखिए लिखा, उम्मीदवारों को यह राशि जमा करने के लिए अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अधिकारी का खाता संख्या प्राप्त करके यह राशि बैंक द्वारा जमा करानी अनिवार्य होती है। उम्मीदवार इस राशि को जमा करने के उपरांत आगे की जानकारी पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें। तो इस तरीके के बहुत सारे जो पत्र हैं यहाँ पर पहुँच रहे विद्यार्थियों के पास, आप लोग सावधान रहिए। और इसके बाद में जो अगली सूचना है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की, और इसके बाद हम लोग बात करेंगे प्राइमरी शिक्षक भर्ती की। प्रात परीक्षा नियंत्रक ने संभाल लिया कार्यभार। चूंकि यूपी ट्रिपल एस सी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के बहुत सारे कर्मचारियों को ट्रांसफर किया किया गया था कुछ दिनों पहले, लेकिन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के परीक्षा नियंत्रक ने कार्यभार संभाला नहीं था, इसीलिए परिणाम वगैरह रुके हुए हैं। ये लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के नवनियुक्त परीक्षा नियंत्रक अजय कुमार तिवारी ने सोमवार को कार्यभार ग्रहण कर लिया। इससे पहले वे मुजफ्फरनगर में एडीएम वित्त एवं राजस्व की जिम्मेदारी संभाल रहे थे। अब तक आयोग के परीक्षा नियंत्रक रहे अरविंद कुमार मिश्र को मुजफ्फरनगर में एडीएम वित्त एवं राजस्व के पद पर भेजा गया है। तो अब उम्मीद है कि जो परिणाम इत्यादि की जो कार्रवाई है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की आगे बढ़े। और अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक ना किया हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें, और जो नए छात्र हैं जो पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हैं तो वो लोग चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट्स सबसे पहले मिलती रहे। यहाँ पर लिखा हुआ शिक्षक पद आकलन प्रक्रिया से प्रतियोगी निराज निराश। बात हो रही है प्राथमिक शिक्षक भर्ती की कि आखिरकार सरकार विधानसभा चुनावों के पहले एक कमेटी का गठन किया था कि रिक्त पदों की गणना करेगी। राजस्व विभाग के जो सचिव थे, और क्या कारण है कि पिछले लगभग छः महीने से अभी तक ये पता ही नहीं चल पाया कि कितने छात्र हैं और कितने शिक्षक हैं और वास्तव में इनका अनुपात कितना है। नीचे लिखा है कि बेसिक शिक्षा परिषद के विद्यालयों में नई भर्ती आने की प्रतीक्षा कर रहे प्रशिक्षित प्रतियोगी बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह के बयान से नाराज और निराश हैं। मंत्री जी ने योगी टू सरकार में विभाग की 100 दिन की कार्य रिपोर्ट की जानकारी देने के दौरान मीडिया से कहा कि छात्र शिक्षक अनुपात के आधार पर पद का आकलन कराया जा रहा है। रिपोर्ट आने पर यदि भर्ती की आवश्यकता होगी तो मुख्यमंत्री से अनुमति से नई भर्ती के लिए प्रचार किया जाएगा। और इधर पद आकलन की प्रक्रिया है कि पूरी ही नहीं हो रही है। क्या बात है, मतलब ये बताया क्यों नहीं जा रहा कि ये जो प्रक्रिया वो कब तक पूरी होगी और वास्तव में स्थिति क्या है। शिक्षक पद का आकलन करने का कार्य योगी आदित्यनाथ की पहली सरकार में विधानसभा चुनाव के पहले से किया जा रहा है। तो ये मांग विद्यार्थियों ने किया है कि इसके लिए जो आंकड़े इत्यादि हैं वो अब सार्वजनिक किए। अगली सूचना टीजीटी और पीजीटी को लेकर के है। वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों ने नियुक्ति के लिए धरना दिया है। tgt pgt दो हज़ार सोलह और इक्कीस के तहत रिक्त पदों पर मांगी नियुक्ति, ये विद्यार्थी चयनित हैं, वेटिंग लिस्ट के छात्र हैं, लेकिन इनको नियुक्ति प्रदान नहीं की जा रही। अभ्यर्थियों का कहना था कि जो उत्तर प्रदेश के जो मंत्री हैं, यहाँ पर लिखा है कि उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक और शिक्षा मंत्री गुलाबो देवी से मुलाकात की गई थी। उन्होंने कहा था कि नियुक्ति चयन बोर्ड की ओर से दे दी जाएगी, लेकिन बोर्ड से अब तक इन छात्रों को कोई भी राहत नहीं दी। तो वहीं पर प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में अन्य समाचार पत्रों में भी वही जानकारी दी गई है कि शिक्षक पद आकलन प्रक्रिया से प्रतियोगी नाराज हैं, प्रतियोगियों ने अब मांगी है नई भर्ती। लिखा हुआ है कि सरकार के 100 दिन भी पूरे हो गए हैं और समिति की रिपोर्ट 100 दिन की उपलब्धियों में भी सामने नहीं आई है जो कमेटी बनाई गई थी। शिक्षक भर्ती अभियान से जुड़े पंकज मिश्रा का कहना है कि पद का आकलन कराने के नाम पर सरकार भर्ती को टालना चाह रही है और उन्होंने ये बताया कि सरकार इक्यावन हजार एक सौ बारह पद रिक्त होने का हलफनामा सुप्रीम कोर्ट में पहले ही दाखिल कर चुकी है। अगली सूचना, 600 इंजीनियर की भर्ती इसी माह होगी। उन युवाओं के लिए अच्छी खबर है जो सरकारी महकमे में नौकरी पाने की चाह रखते हैं। लिखा हुआ है कि नमामि गंगे और ग्रामीण जलापूर्ति विभाग से ऐसे लोगों को इसी माह तमाम नौकरियों की सौगात देने जा रहा है। विभाग में 600 इंजीनियर संविदा के आधार पर रखे जाने हैं। इनको नियुक्ति पत्र मिलने तक की प्रक्रिया इसी माह पूरी कराने की तैयारी है। हर घर तक पानी पहुँचने को इन दिनों केंद्र और राज्य सरकार तेजी से काम कर रही है। पहले चरण में बुंदेलखंड और विंध्य क्षेत्र के इलाके इलाके थे और जहां सर्वाधिक पानी का संकट था, तो ये भर्तियां इसी महीने पूरी की जानी। किन विभागों में भर्ती होगी उसके बारे में भी यहाँ पर लिखा है कि नमामि गंगे और ग्रामीण जलापूर्ति विभाग में 555 सिविल और 75 इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के पदों पर जूनियर इंजीनियरों की भर्ती शुरू की गई है। उन्होंने बताया कि सेवा योजन पोर्टल में पंजीकृत जूनियर इंजीनियर सिविल पद के लिए उन्यास सात हज़ार नौ सौ तीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। इसके अलावा इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल पद के लिए 2570 अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। आज जारी हो जाएंगे नीट यूजी 2022 के एडमिट कार्ड। JEE MAINS का रिजल्ट जारी हो गया है। 14 छात्रों को 100 परसेंटाइल मिले, 100 में 100। तदर्थ शिक्षकों के लिए खोजी जाएगी वैकल्पिक व्यवस्था, मुख्यमंत्री ने दिए बीच का रास्ता निकालने के निर्देश। तदर्थ शिक्षक के लिए वैकल्पिक व्यवस्था खोजी जाएगी। माध्यमिक शिक्षा विभाग में कवायद शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक उच्च स्तरीय बैठक में तदर्थ शिक्षकों के लिए अधिकारियों को बीच का रास्ता निकालने के निर्देश दिए हैं। प्रदेश में तैनात 1700 से ज़्यादा तदर्थ शिक्षकों का वेतन कई जिलों में मौखिक आदेश के बाद रोक दिया गया है। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद माध्यमिक शिक्षा विभाग ने तदर्थ शिक्षकों को बनाए रखने के रास्ते खोजने शुरू कर दिए हैं। तो बहुत सारे ऐसे तदर्थ शिक्षक हैं जिनको वेतन मिल रहा है और बहुत सारे ऐसे तदर्थ शिक्षक हैं जिनको वेतन नहीं मिल रहा है। सारे के सारे जो तदर्थ शिक्षक हैं वो अपने पदों पर बने हुए हैं फिलहाल अभी, और विद्यार्थी मांग कर रहे हैं कि इन तदर्थ शिक्षकों के रिक्त पदों को समान भर्ती में जोड़ा जाए। असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भर्ती आई है उसके बारे में भी समाचार पत्रों में जानकारी दी गई है। यहाँ पर देख सकते हैं 917 पदों के लिए भर्ती है। अधिकतम आयु बासठ साल, कम की कोई बात होती नहीं है। विद्यार्थी को नेट एमए में पचपन प्रतिशत एम ए या एमएससी इत्यादि में पोस्ट ग्रेजुएशन में और नेट होना चाहिए। चयन का तरीका, इसके लिए एक लिखित परीक्षा होती है, 200 अंक की और 30 नंबर का इंटरव्यू होता है। आवेदन की लास्ट डेट 7 अगस्त है। अब वेबसाइट यहाँ पर दे दी गई है। तो ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक, जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।